खड़े जो भाई आप खड़े जो हाँ सलीम वाले नुमेरिकल की जो वीडियो में शेयर की थी वह पार्ट बी के तुर्पे कितने मिनट की थी अंदाज अधन छे साथ मिनट की गलत बता रहे हो आप खड़े जो एटीन मिनट की एक्सेलेंट आपने टेंड की आपने टेंड आप कड़े हो जो शेयर के थीरी के पास वेपर इस पैस हुए थे कितने मिनट की वीडियो थी फाइव मिनट की एक्सेलेंट बैट जो सलीम वाले सवाल में जो सबसे ची एडियस्मेंट थी वह एक तो थी रेंट के पर टेक्स नहीं काटा था उसमें और उसमें जो आपको वह आपको डिस्टरब कर रहा था तो उसको हमने जवाब दिया था और दूसर सिक्यूरिटी में दो तीन सिक्यूरिटी थी ओवराल उनका 50,000 का गेन आ रहा था उसको लटाके फिर हर हर सिक्यूरिटी को और प्राइवेट कंपनी के शेर्स को अलग अलग देखना था तो य अज हमने नमेरिकल करने है पेज 448 पे आए तो आज को थियूरी नहीं पढ़नी लेकिन नमेरिकल करने के लिए चोटी सी थियूरी की डिस्केशन ज़रूरी है आपने जनल टायर से मार्च के महीने में टायर करी दे तो आप परचेस रिकॉर्ड करना भूल गए जनल टायर स आपने मार्च के महीने में टायर करी दे आप परचेस रिकॉर्ड करना भूल गए ये परचेस आप कभी भी रिकॉर्ड कर सकते हैं एपरल में याद आ जाए दुपैर को खाना खाना भूल गए रात को खाना खाना जरूरी नहीं जब भी याद आ जाए खा लें मार्च में रिकॉर्ड करना भूल गए एपरिल में कर लें नहीं याद आया में में कर लें नहीं याद आया जून में वह परचेज रिकॉर्ड कर लें परचेज के बिल भी तफ़ा भूम हो जाते हैं हमारे से तो भी हमें भूल जाती है परचेज रिकॉर्ड करना जुलाई में कर लें अ प्रचेस की तो सेप्टमबर तक रिकॉर्ड कर लें वो अगर अगस्ट में अगस्ट में जून में अगस्ट में परचेस तक रिकॉर्ड लेकिन अगले च्हें महीं ने अगस्ट को डाल करना इसलिए April, May, June, July, August, September बढ़े, where a registered person did not deduct input की जगा हम लिख लेते हैं, did not record purchase, इसकी जगा हम लिख लेते हैं, did not record purchase, कि में claim such tax claim such tax का मतलब means कि record such purchase tax इसलिए बोले कि purchase भी सब्सक्राइब लगाएंगे ना claim such tax का मतलब इत्व है record such purchase he may record such purchase in the six month na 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 in the return of any of the six किसी भी घंटे मुझे जाद आगे मैं खाना खालूँगा मेरा के बता any of the six succeeding tax month तो बता देंजी मार्च की भूली भी purchase April में record कर सकते हैं हाँ June में record कर सकते हैं हाँ August में record कर सकते हैं हाँ सब्सक्राइब रिकॉर्ड कर सकते हैं जी March की भूली भी purchase October October में record नहीं हो सकती ये बहुत ही होगी है आप कहते हैं हाई लेवल ये हाई लेवल हो गया है यह यहां तक नहीं आपने जाना इनकम किसने बोला है तो नुमेरिकल से स्टेक्स वाला वर्किंग वान मुझे तरह रिवाइस कराना पड़ेगा एक नुमेरिकल आपको मेंने करवाया है भाई ये नुमेरिकल था और इस नुमेरिकल में एक अपने वर्किंग कि थी इंपुट की परचेस इंटो 17 परसेंट और एक वर्किंग कि थी ए पॉर्शन मेंटाफ इंपुट उसमें सेल मुझे जादे पच्छिस सो आ रही थी और इस इंपुट से सेटी को इदर लाए थे और तीनों किसम की सेल में अपॉर्शन कर दिया था तो ये इस किसम का कोई नुमेरिकल होता है ये वर्किंग वन हमारी होगी इंपुट टैक्स लेकिन भाई इनको टैक्स ना या परचेज दो तरह की होती है एक होती है परचेज में तो आज एक नही बात आपको पताने लगाँ मशीनरी की परचेज को हम अलग रखेंगे जिसे आप फिक्स टैसर भी कहते हैं बलकि आप अब इसके साथ में इंपूट टैक्स लेकर रहा हूं और दूसरी जो परचेज होगी उसके साथ भी में इंपूट टैक्स से लिखूँगा लेकिन यह इंपूट टैक्स होगा फिक्स टैसर का जैसे के मशीन और इसके इलावा अगर कोई और परचेज हुई तो वो इदर आ जाए करेंगे बहराल लास्ट लास्ट में सिर्फ हमने परचेजिस की बात कि इसमें हमने एक नई लाइ वर्किंग टू तो आपको याद होगा क्या थी अब इसके लिए छे साथ लाइने काफी है इसके लिए दो लाइने काफी है अब पोर्शन मेंट आफ आउटपुट नहीं वो सवाल किया करें जो मैंने घर में होमवक भी दिया था इसके साथ ही एक सवाल पोर्शन मेंट आफ इंपुट उसमें सेल जो है वो हमारी तीन प्रिसम की होती है टेक्सेबल, जीरो रेट और एक्जैम्ट सेल सरासेफ को गाड़ी बेची राना टूंगा को सिरिलंका में गाड़ी एक्सपोर्ट कर दी कुछ दस्तसलाक वाली गाड़ियां हुंडा बनाके बेचीरी हकूंबत ने का चलो इस पर टेक्साम नहीं लगाते यह आगी है हमारी सेल यह इंपुट है यह इंपूट है यह इंपूट सिरिलंका में गाड़ी एक्सपोर्ट कर दी को दससलाख वाली गाड़ियां हुंडा बनाके बेच्वी हकोमत नेका चलो इस पर टैक साम नहीं लगाते यह आगे हमारी सेल यह इंपूट है यह इंपूट है वो जो इंपूट अदर्ज वाला है यानि राव मेटीरियल वाला वो भी देखेंगे कितना राव मेटीरियल किस-किस गाड़ी में इस्तमाल हुआ और फिर इसी तरह देखेंगे मिशीन कितनी इस्तमाल हुई किस-किस गाड़ी के बनाने में तो यह हमने की थी अब मैंने आज सवाल के अंदर दो लाइन नहीं डाल दी है एक यह लाइन नहीं डाली है और फिर एस इसको में यहां भी ले आया हूँ वरना लास्ट क्लास में यह दो कॉलम ते सरह हुए और इधर एक लाइन थी बस तो मशीन दरा आज एक नई चीज आई है इसको ज़रा लग लग रखना है ओके इसके बाद यहां आज एक नई वर्किंग इंट्रोडियूस कर रहे हूं लेडिस वर्किंग 3 उसमें कुछ भी नहीं है टेक्सेबल सेल ना सवालों में ज़्यादा दी होती है तो इसलिए टेक्सेबल सेल के लिए वर्किंग कर लेना बेहतर है यह में वर्किंग नहीं है जरूरत पड़े कर लें पेपर में ना जरूरत पड़े ना कर लें लेकिन यह वर्किंग कर लेना बेहतर है वर्किंग 3 टेक्सेबल सेल और आपको पता है टेक्सेबल सेल आगे दो किसम की हैं बताएं हाँ एक्सेलेंट, रिजिस्टर्ड और इधर नहीं लिखना आपने, यह तो मैं आपको सम्झाने करे लिख रहा हूँ टेक्सेवल सेल दो किसम की है, रिजिस्टर्ड और अन्रिजिस्टर्ड तो रिजिस्टर्ड वाली सेल और चाहिए अब सवाल पढ़ना शुरू करते हैं, यहां तक आप नौट कर लें पॉर्मेट बन गए पॉर्मेट बन गए बन गए यह अगिटर्ड रिजिस्टर्ड और अंगेट रिजिस्टर्ड इस वाइड गए, यहां तो जनवरी 2010 टेल्ज औसेल्स सरे देटेल्स ओफ सेल्स रिदेन था लोकल टेकसरिबल सेल्टू रिजिस्टर रस 14 या जीरो रेत एकस्पोर इकस्पोरट को चेल्ट केसे लैम सेल्ट की सब्सक्राइबा स्सक्क्राइब cups si taxable टू बता दे आप खहाँ आएगी यह वो गाड़िया जो सरासे को बेची है local taxable गाड़िया जो किन को बेची registered dollars को बेची honda ने dollars को बेची एसे समझे ले 17% अवै या 17 जमाथ 3 17% वाली कि इसमें ब्रेकेट में लिखा हूं इसका क्या करना है बताएं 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 इसमें एक इड्वांस पड़ा हुए कितने का इधर उपर देखना पड़ेगा आपको इसमें इड्वांस पड़ा है अगर ये इड्वांस ना पड़ा होता तो ये 2700000 था लेकिन इड्वांस इसमें 30.000 का पड़ा हुआ है बताएं जी इड्वांस को क्या करें इड्वांस को मतलब पता है क्या होता है पैसे आ गए हैं अभी सिरुफ लेकिन अभी चीज़ें डिलिवर नहीं हो अब अगर आप गोर से सोचें तो 2720000 की चीज़ें डिलिवर हो गई है और 30,000 की चीज़ें डिलिवर सिरफ पैसे आए हैं 30,000 के पैसे आए हैं और 2720 की चीज़ें डिलिवर होगी है अब टाइम आप सप्लाई में पढ़ा था अच्छा यह पैसे जो आ गए हैं 30,000 के तो जनवरी में तो पैसे आ गए हैं एडवांस जनवरी में आ गया तो यह डिलिवर कब होगी फरवरी मार्च के अंदर तो हमने क् क्या है इसके पैसे आ गए हैं अडवांस में चीज़ें अगले महीनों में डिलिवर होगी क्या में कह सकता हूं अगर यह सेल में पढ़ा है तो पढ़ा रहने दें क्यों पढ़ा रहने दें क्योंकर टाइम आफ सप्लाई की डेफिनिशन के एडवांस पे भी टैक्स तो इसलिए 3500 करके लिखें सेल में पड़ा रहने दें क्योंकि टाइम आफ सप्लाई की डेफिनेशन कहती है एडवांस पर भी टेक्स लगता है ओके चैने जी लिखें सेल कितनी है तो सेवन रुपीजन थाउदन में कर लेते हैं सवाल 2750 सेल तो रिजिस्टर अगला परे लोकल टेक्सेवल सेल टू बुरे बच्चे यह लोग आए होंगे हमने इंसे का होगा अपना रिचन नमबर दो इन्होंने का होगा हमारे 11-12 employees हैं लेकिन हमने अपने आपको रिजिस्टर नहीं यह तो बुरे लोग को सेल की है दो लाक रुपे की सेल अन रिजिस्टर को कितनी चलें आगे क्या करें इसका तीसरा पॉइंट क्या करें इसका निकालें पेज फोर फोर्टिपाइव सब्सक्रा एक करें मुद्या करें विच्वाइब करें। नहीं आत्र शिक्ट क हाईब कि जी कैंटर्टेश्टर निघिस्टर होंडिज आगे ओंगे। ओंध नहींаемся . टिशीडिब ओंगे कोई दुकान दार अगर मुझे सस्ते बेच दे उसकी अपनी मरजिया है हकूमत टैक्स किस पर मांगे आप जर आगे नजर मांगे और इक मिनट ग्ले सब्सक्राइब आए और आपको यह बताया भी था अगला सब्सक्राइब अब भी मेरा खुलने रहा है अगले सब्सक्राइब आके देखें दो डबे बने में हैं डबा बनावे डबे में लिखावे डिसकाउंट इग्नोर करना है अगले सब्सक्राइब तो बल्के किस के ओपर रेट लगाना है रिटेल प्राइस के ओपर अब बता दें जी उनकी रिटेल प्राइस क्या है 1.5 million लेकिन sale price क्या है 12,00,000 लेकिन हमें discounted price है लेकिन हमें discount ignore करना है retail price is 15,00,000 हमने उसे 12,00,000 ली है पता नहीं क्यों retail price हमके कितनी है जी 15,00,000 बताएं जी लेकिन sale of 20 करीम जी अधनासर वाप कल ले message के बात तो नहीं आए कल जो message आया था उसके वज़े से आया ये अब फस्ट ले है ना आपका physical classes में कल ले message के वज़े से आया हो जो उर्दू में message नहीं पढ़ा था पढ़ा था आगे चलें चोथा point पढ़ें जी goods taken for private use चीजें घर ले गया अगर घर ना लेके जाता तो sale करता चीजें घर ले गया अगर घर ना लेके जाता तो sale करता supply की definition में supply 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 पेज फोर थर्टी एट supply में ये भी है चीजें घर ले जाना supply means also include putting to private use तो इसको सोचना याद रठना पेपर अगर ये चीजें बंदा घर ना लेके जाता तो बेचता इसलिए ये इसकी क्या बन जाएगी इसको आप इंटर की लास में तो सब्सक्राइइं कहते थे लेकिंगे अगर द्रॉण ना करता तो क्या बेचता अ प्राइबेट उस जी बोले नेकस्ट जी भाई जिन्दगी जी बचाने वाला नशा एक्जैम्ट गुड़्स है ना यार इसको छोड़ो हमें कैसे जिन्दगी तो उल्ला के हाथ में है इन ड्रक्स के हाथ में कहा है बैराल लोगों को नाम लग रख दिया है मझे इसलिए मझे भी यहां लिखना बड़ा लाइफ सेविंग ड्राग्स तो यह कौन सी कुटड़ है सवाल वाला खुद कह रहा है एक्जैम्ट है तो फिर अमें सोचने की धिरोद नहीं और हमें यह भी नहीं कहने की दूर्वद सार्थ क्लास में बताया नहीं था यह एक्जैम्ट होती है तो भई सवाल वाले को भी एक्जेम्ट जहां नहीं है अब टेक्सिवल नहीं है एक्जेम्ट को जो चीजें एक्जेम्ट है कोई भी हमारी मिसाल के तौर पर को गाड़ियां हम बनाके बेच रहे हैं को बने के टेक्स नहीं लगना तो उपर लगाके बेचे होंगे उनपर लगाए होगे ड ही था ने कि मेशिस से होगा उनको है इस भुजार हमने क्यente करते हैं। द्राखतकर नंशेम्ट करने ही इस न्य च्योज़ेंपोड़ें अधर इफ्रमेशन से पहले इदर आज़ें, point four, point four, point four है ना, debit and credit note issued, तो यह यह जो debit and credit note issued ना, जो आपको इसकी परिशानी होने के जरूतनी के debit note क्या है, credit note क्या है, यह आपको परिशान होने की जड़ोती है आपने न डेबिट रेड नोट में आगे लिए आपको पढ़ाने है फिलाल यह फिक्रा इंगलिश का पढ़के बता दें कि सेल रिटाना है या परचेज रिटाना है दो फिरके पैदा होगे क्लास के अंदर सबस्टेंडर्ड हलकी फारा सबस्टेंडर्स सप्लाइज वर रिटांड टू वेंडर्स आगे लिए लिए बाय अजर साथ हले से नहीं पूछिएगा अजर कोन है बड़ा मारने सबस्टेंडर्स पूछिएगा अजर कोन है बड़ा मारना है मैंने स्वाल की पहली लाइन पढ़ें अजर किसे लग सोच में पढ़ गए थे कैसी अजर कोन है एक सबस्टेंडर्स सब्लाइज वर रिटांडर्स वेंडर्स वाइज अजर अब दरावता हैं क्या बनेगा यह वर रिटांडर्स वेंडर्स वाइज तो हलकी क्यालिटी की चीज़ें हमने किसी को वापिस कर दी और प्रफट अब रेटांड नोट्स वर रिशूट यह बताएं जी गोड़्ट वा रिटांड बाई डिफरेंट तू अजर बाई कस्टमर किस्टमर किस्टमर औक रेटांड ने हमें और हमने चीज़ें व कोसे बएज रिटांड अंचिज़ें किस्टमर का रहा हूं सेल की या परचेजर की सेल की फिलाल मैं सेल की कलकुलेशन कर रहा हूं तो सेल कलेशन के सेल तरड़ दलवा दे हैं और यह सेल इतन है आपने by default हुमिशन डलवाय करनी है यहां पे रिजिस्टर बंदों ने चीज़ें वापिस की होगी यह से लिटन बाइ डिफॉल्ट आपने जहां डलवाया करें लेस बोले से लिटन दी बोले तो त्याल करवादें फो टू नॉट कर लो भाई आप भी तो से भाई नहीं यह नॉट किया है स्केच में आ रहे थे हैं सलीम वाले नुमेरिकल की डिस्टर इंट की थी कल कल सोना और बीना वाली और आज असलीम वाली करोगे आज कोई नहीं मने अपलोड देनी बहुत होगी है बस मेरी भी घर वले कहते हैं बाग कर दो कि अधिर भी आंके बढ़ती रहते हो वहले कमरा डूनना पड़ता है कहां प्यावाज है नहीं आ रही है कि आरे है है थे ख में कर साथ में आरे होंगे है आरे हैं ऑखी आचा जी तो सब शेंड शप्लै रिट सर्ण टूंट वेंडर एक 40,000 और 2,50,000 तो इस फिर हम 2,50,000 को लेते हैं परचेज रिटार्न को छोड़ें परचेज रिटार्न को छोड़ें अच्छा जी आगे मूज परें सेल बता दें ट्रोटल आपकी कितनी बनी वो उसको ले ना इदर हिम्मत करने रहां दो तिन लोग उसको उठा के लाएं 42,50,000 अब आपकी सेल बता दें कितनी बनी वान जिरो 25,000 चलें जी सेल वाली साइट फारिक होगी अब परचेज वाली साइट पर हाथ पिरना है बकरा जिवा हो गया अब मुर्गी की तरफ आजें अब मुर्गी पर हाथ साफ परें अच्छा जी एक नई मशीन फरी दिया है फॉर उपीस थ्री लैक प्लेटर पक्ड़ों इनिशेल लाउंस थ्री लैक इंटू यहां कोई तसवर नहीं है डेप्रेशेशन का इनिशेल लाउंस का यहां परचेज पर सत्रा लगता है यहां परचेज पर सत्रा लगता है बस अन्यों मशीन परचेश्ट पर पीस त्री लैक वस्कमिशन इंट अप्रेशन द्यूरें जन्वरी अच्छा यह लाइन एक लिक्की हुए है अल्ड़ अबाफ फिकर्जार वे रैप्लिकेबल एक्स्क्लूसे वास तो यह तीन लाख सो पे पड़ा हुआ है इसी तरह बाक्क इस आईडिया भी चल रही है और मैंने कहा था परचेश्टों मशीन आपने अलग रखनी है लेकिन एक बात याद रख लें यार working one के लिए न working three के लिए निए working one के लिए आपने 7-7-17% लगाते रहें ताकि आपको भूल न जाए आपने 7-7-17% लगाते रहें तो input tax machine का हो या raw material वगारा का हो आपने 7-7-17% लगाते रहें तो machine की purchase बताएं जी कितना ही है 300 into 17% केतना आगया 50 और उस class में भी हमने purchase पे 7-7-17% लगा दिया था ओके next purchase of raw material from unregistered suppliers amounted to अथाराँ सो यह इस तरह न बोल कर इग्नोर करेंगे काओ इग्नोर करेंगे यह यह दंगे की चोट पर अके यह रेखे ना भाई यह जो हमने numerical किया था मशूरे जमाना इसकी figures भी almost हमें याद होगी है page 465 purchase from unregistered इसमें ने क्या बात की थी हाँ यह ऐसे बच्चे चाहिए बाकी जाए मैं गाता पहले 15 मिनट होंगे बच्चे पेपर पड़े होंगे आप ने sales section numerical ढूट के काटने पर चेस प्रॉं अन्रिजिस्टर रही है यह है वी सीन है याद है अल्लाह अक्पर अरचेज अन्रिजिस्टर इसको डेंश चाल कर देंश असल में इसकी वज़ए यह प्ताई थी के दुकान पर आप किसी अन्रिजिस्टर बंदे से चीज़ खरीदने जाए ना तो वो 17 परशन डाल का वेच नहीं सकता है इस टेस एक्मोड करना होता है वापिस आजाएं जिते दे आगे बढ़ें परचेज आफ राम मटीरियल परचेज आफ टेक्सिबल राम मटीरियल इस तरह प्रशन लगेगा फ्राम रिजिस्टर सप्लायर अमांटी टू चबिस सो चबिस सो में कोई तीन चीजें अलग से बता रहा है के पढ़ी हैं जैसे आपको याद है बिजनस के नमेरिकाज में भी होता था कॉस्ट और सेल्स इंकलूड एडविन सेलिंग इंकलूड इस परचेज में कितनी चीजें पढ़ी हैं तीन चीजें पढ़ी हैं अच्छा अगर कभी ऐसी इसमें ची एड़ियुए घ्स privacy की पड़ी है कि या तो आप इसको पढ़ी रहने दे या इसको माइनस करर दे या इसको एड़ी बता देए कितनी पासिबिलितीज हो सकती हैं आई एक बास सुनने यार इस बैग के अंदर कैल्कॉलेटर भी है रिजिस्टर भी है इस बैक के अंदर इस बैक में बाल पॉंट भी है इस बैक के अंदर खुधाना खास्ता सिगरेट भी है अब छार चीजें इसमें पढ़िए अब मैं कहूं कि भाई क्या पॉसिबिलिटीज आपके दो पॉसिबिलिटीज है या तो निकाल दें चीजें या पढ़ी रहने दें ये एड करने के कोई तोकर नहीं है वो तो पहले ही पढ़ी है तो सिगरट को निकाल दिया जाएगा और बाकी चीजों को पढ़ा रहने दिया जाएगा क्यूं? इसलिए कि बाकी तो जैन्वन चीज़ें हैं पढ़ी हैं पढ़ी रहने दें तो पलस तो नहीं की जा सकती ना तो एक बाद रखेंगा ये जो 26 की फिगर आपको नजर आ रही है इसमें आपने तीनों में से कोई फिगर खुदा के लिए पलस ना कर दीजिएगा खुदा के लिए कोई figure plus ना कर दीजेगा पेपर में बड़ा भ्याना को ता, छे महीने नदर आएंगा आपको ऐसे खाब में फिर इसलिए इन तीनों में से किसी figure को आपने plus नहीं कर देना 27 में, होई नहीं सकती ना plus वो तो already include है दो possibilities हैं जी क्या करना है, या तो पढ़ा रहने दें, इग्नोर कर दें या पढ़ा रहने दें, या इग्नोर कर दें कुन बोले है, ओ यार खुदा का खुफ करो, यह एक ही बात है या पढ़ा रहने दें, या इग्नोर कर दें, एक ही बात है या तो इग्नोर कर दें, या लेस कर दें तो कोई फिगर किसी में पढ़िया या तो less कर दें या इसको ignore कर दें ये दो possibilities है अब आप लिखनें तीनों में से किसको less करना है किसको ignore करना है कर लिया अच्छा यहां से मैं स्टार्ट करता हूं तीफरे नमबर वाले पहुंच से यह परचेशेस हैं 2600 उस 2600 में यह जो 3000 है ना 3000 यह दो नमबर बिल पड़ा है फेक फेक बिल पड़ा है विससे इस बिल को पड़ा ने दें इस परचेश पर सत्रा लगा ले है हकूमत लगाने देगी दो नमबर बिल हमने अपनी कोई किताबों से बनामनू कि अपने ऐसे हकूमत को दिखाने के लिए दो नमबर बिल बनाया हुए इस बिल को हकूमत मानेगी नहीं मानेगी को लॉजिक तो दिने की जरूँती मुझे या समझा जाज़ेगी बात आपको अब मैंने टायर खरीदे हैं अब टायर खरीदे हैं जनल टायर से धड़ा धड़ा एक बेले नीचे नदर आया रशीद टायर वाले यह कहां बनने शुरू है यह हमने अपने से बिल बना कर खावा था हमारी दरा दिल चारता परचेज़ ज़्यादा हो टेक्स काम देना पड़े इस परचेज में गलत परचेज पढ़ी यहां से क्या कर दें माइनस कर दें आए दो तीन बंदें हिम्मत करें दरा माइनस करने दरा बड़ी फिगर है भी टोटल परचेज कितनी है रिजिस्टर बंदों वाली 20 इसमें से क्या माइनस करें 3 परें जी फेक इन्वाइस बाकी दो को करके एकी बड़ी कठे लेकर जाने है प्यूकल अरे इन हरी आई थेंग टेस्ट देने आज जल्दी जल्दी आपने लग रहे है जल्दी अब यहार अगली मुझे बात बताएं हमारा महीना कौन सा है और इसमें दो बिल पड़े है एक बिल बहुत पुराने और एक बिल पुराने पुराना पड़ावाएं और एक बिल पुराना पड़ावाएं जी हमारा कौन सा महीना जन्वरी दो हजार ग्याराव बिल पुरा हो जसा पुरान पुराने mix बिल अदक इबा़े होँते एक works मार्च ओके अब हम हैं जन्वरी दो हजार ग्यारा में परचेजिस में एक मार्च 2010 का बिल पड़ा है जन्वरी के महीने में मार्च का बिल परचेजिस में शामिल है अभी हमें एक प्रोविजन पढ़के आई थे के परचेजिस अगले छे महीने में रिकार्ड हो सकती अगर भूल जाए क्या मार्च का बूलावा बिल सुबा का बूलावा शाम को घरा जाए तो उसको भूला नहीं कहते लेकिन अगर पिछली रात का बूलावा शाम को घराए तो उसे चंड़ने बढ़ती है कि रात तु कहां रहा दोस्तों के साथ भूमता फिरता रहा तो ये रात का बूलावा है अब बता दें मार्च में मैंने परचेज की थी मैं भूल गया एपरल में रिकॉर्ड करना भूल गया मई में भूल गया जून में जुलाई में गस में सेप्तमबर तक रिकॉर्ड कर सकता था अब जनवरी में रिकॉर्ड नहीं कर सकता जनुरी में रिकॉर नहीं करने सब्सक्रा लेकिन आप वेरी अनलक्य परचेश इंक्लूूड परचेश ऑफ मार्च और यह परचेश किस महीने की हैं ऑवेसल जनुरी की महीने की हैं 26 तो 26 किस महीने की परचेज में किस महीने की परचेज पड़ी है मार्च की इसे क्या कर दें लेस्ट कर दें कितने से क्लेफ और आगे आएं परचेज में सब्टमबर की कि परचेज पड़ी है जनवरी की फचेज में हैं सहित ए बचेज में इनवर्भ वर मार्फ तो शुकर है जनवरी में आमने रिकॉर्ड कर ली है परचेज में पड़ी है तो क्या करें पड़ा रहे ने लिए इंटु सेवंटीन पॉसंट अ 439.45 440 कल लें अच्छा तो भाई हम इसको कह सकते हैं जो पहले बुलिट वाली पजहेज है इसको हम कह देते हैं बहुत पुरानी और इसको कह देते हैं 14,000 वाली को पुरानी इसको बहुत पुरानी और इसको पुरानी तो कौन सी परचेज बहुत पुरानी है उसे रिकॉर्ड करना नहीं बनता मार्च वाली लेकिन यह तो रिकॉर्ड कर चुका था तो मार्च अली पर चेस कर तक रिकॉर्ड हो सकती है? एपरल, मे, जून, जुलाई, अगस, सेप्टम्बर तक सेप्टम्बर 2010 तक रिकॉर्ड हो सकती थी लेकिन उसने मार्च 11 में रिकॉर्ड कर ली है जनवरी 2011 में इसलिए उसे क्या कर दें? माइनस कर दें और सब्तम्बर 2010 वाली अक्तूबर नमंबर दिसम्बर जनवरी 2011 में रिकॉर्ड हो सकती थी और उसने कर ली है रिकॉर्ड इसको क्या करें ने पड़ाने ने अच्छा इसमें अगर एक दो ऐसी मार्क्स लेने के लिए आपने बात करनी हो नो वह आप करके आ सकते हैं परचेस फेक इन वाइस यह हमने रिकॉर्ड नहीं करनी हो तीसलिए हमने माइनस किया ऐसा ही है ना तो इसको दूरा मार्क्स लेने के लिए अगर एक दो लाइन आप डाल दे तो बेतर है परचेस फेक इन वाइस हमने रिकॉर्ड नहीं करनी होती है इसलिए हमने डैस लाल के शो कर दें एक रखार और वो जो परचेस मार्च वाली थी बहुत पुरानी वाली बहुत पुरान सब्सेंडर्स अगे सब्सक्राइब आधे अगे अधे तर इसर्डब स्प्लाईगर रिटांट वेंडर्स बाय आस तो यह कितने कि है 140 की ये vendor को हमने वापिस कर दी तो इसको purchase return में डालेंगे साथ साथ क्या लगाते रहना है सत्रा परसेंट पर्चेस रिटान कितने हैं इंट तो 24 23.8 24 जी टोटर करा दे और ये इधर लाओ पॉइंट फाइव भी छोड़ दे बाकी सवाल जरा मैं कर लो पॉइंट फाइव भी छोड़ दे अच्छा आब आप मुझे ये बता दे हैं कि हमने गाड़ियां पाकिस्तान में भी बेची हैं बाहर के मुल्क में भी बेची हैं और कुछ गाड़ियां एक्जेम्ट सेल भी की हैं इन सारी गाड़ियों को बनाने में मशीन इस्तमाल हुई होगी? इसी बात हैं इन सारी गाड़ियों को बनाने में रौ मिटिरियल का लवस यहां लिखाँ मशीन बनाने में लेग अविलिबल नहीं है कि कहां कितना इस्तमाल हुआ इसलिए को क्या करेंगे? इन दोनों को नीचे बला ले फोर वन सिक्साजाओ और तुम्हारे साथ कोई है तो उसे भी ले आओ हाँ यार यार ये एक निया बंदा मिरे साथ आज खड़ा वे अच्छा इसे ले आओ यार तुम्हें टेंचनल हो बस ले आओ फिर हम इसको सेट कर ले 51 अब ये रा मेटीरियल है सारा जिससे हर किसम की गाड़ी सेल लोगी और ये मशीन का सारा इंपुट है जिससे हर किसम की गाड़ी बनी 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 तो इसलिए अब आप ऐसा करें इनको पोर्शन करना शुरू करते हैं 416 डिवाइड बाइ 10250 मल्टिवाइड बाइ 4250 170 2.48 172.48 चलो ठीक है 173 जैसे भी करना है कोई एक रुपे से फरण नी पड़ेगा उपरनी चाहिए आगे चले 80 162 2 3 4 5 6 पूरा होगे ना 6 इस तरह किलें कहीं ना कहीं करना पड़ेगा पुछ एक रुपेया ऑखे आगे पकने जी 51 डिवाइड बाइड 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 जो 10250 मुल्टिप्लाइड बाइड 4250 21 21 21 अब इसका करना क्या है यह तरह आपके पुराणे ने मेरिकल में रिवाइज कर रहते हैं यह पुराणे ने मेरिकल में मैंने आपको बताया अब इसका इन्पूट का एक कोलम दला सा दो नंडले थे और इसका इंपूट भी टेले करना जीरो रेट सेल को नहीं लेके जाना क्योंकर सेल लगाएं के फाइदा पुली नहीं होगा एकजेम्ट सेल को नहीं फेस पे लेके जाना क्योंकि exempt sale exempt है तो इस पर टैक्सी नहीं निकालना exempt sale का input मैंने बताया था dead होगा और zero rate sale का input आपको refund मिलेगा ये सारी बात आप से लिए तो वो सारी बात हैं इदर लिख लेते हैं फिर आगे move करते हैं ये लिखनी पेपर में नहीं होंगी लेकिन आपके समझाने के लिए लिख रहा हूँ जी ये जो 181 और 162 इस पर मैं बहस करने से पहले इधर आए इस sale के तरफ इस sale पर zero लगाने इसलिए कोई फायदा नहीं फेस पर लेके जाने के दरो होती है इस sale पर tax नहीं देना इस तरह कोई फायदा नहीं और मैंने तरह था यह बहला जो इंपूर्ट है यह आपका हुआ करेगा यह 162 भी डेट और यह 20 भी डेट अब यह सारी चीज़ें फेस पर नहीं जानें यह जो है 181 यह हकूमत आपको करेगी रिफंड विलके यह 181 प्लस 10 टोटल करके रिफंड होजेगा क्योंकि हकूमत आपसे पुश होगी आप चीज़ें एक्सपोर्ट कर रहे हैं और इसकी वज़ा कि अब ताई थी कि 2000 पर 0% लगाए तो 0 आएगा तो 0 आउटपुट आजएगा जीरो में से तीन नुमेरिकल स्वाल किये थे पहली क्लास में लग लग करके समझाने के लिए तो 2000 इंटो 0 आजएगा 0-81-10 is equal to refund तो ऐसा करें फिलहाल इन तीन फिगर्स को छोड़ें और नुमेरिकल के फेस पर आएं और नुमेरिकल की चीन पर बिल्कुल थोड़ी के यहां पर आके आप यह वाला 81 और 10 लिखते हैं रिफंडेवल आउन 08 सेल यह रिफंडेवल लोग तो अब नुमेरिकल के फेस पर क्या रहे हैं जी यह यह तीन फिगर्स यह तीन फिगर्स रहे हैं उपर लिख लें मिस्टर अजर सेल्स टेक्स फॉर्द मन्थ जन्वरी 2011 यह लिखने के बाद अब पहला लफ्स आप लिखेंगे यहां आउटपूट आते हैं सेल इंटो 17 परसेंट इंटो 17 परसेंट जी बताएं 723 अब आपने हजरात माइनस करने हैं इंपुट इंपुट माइनस करने हैं इसमें हमने एक एक्ट्व और 90 परसेंट वाली बात पड़ी थी तो वह बात जरह मैं आपको बता दूँ वह मशीन के लिए नहीं है मशीन का इंपुट आप सारा माइनस कर सकते हैं वह बात सिरफ मशीन के इलावा वाली परचेजिस के लिए हैं यह बात सिरफ आपको एक जगा मैं पढ़ा दूँ आप निकालें पेज नंबर 449 451 451 451 पे सेक्शन है 8B 451 पे सेक्शन है 8B 8B में है सब सेक्शन 1 इसमें है दूसरा पैरा दूसरी लाइन यह लाइन तो चोथी बन रही है इंपुट अन फिक्स्ट एससर्स स्लैश कैपिटल गुड्स जिने कहते हैं शेल नॉट बी रिस्ट्रिक्ट टू 90% अउट्ट इंपुट फिक्स्ट एससर्स वाला मशीन वाला उसको उट्पुट के 90% तक रिस्ट्रेक नहीं करेंगे बात असान सी है जर्ब फेस पे देखें समझा जानी है आपको इंपुट बता दें भाई मशीन के इलावा वाला कितना है इन दोनों को मैंने अभी लिखवाया दो दिखाया था ना इसको फेस पे ले जाए इसको फेस पे जाके माइनस कर दें तो 173 आपने आउटर कॉलम में क्यूं नहीं लिखा और इनर कॉलम में क्यूं लिखा मोतरम 173 की फेंटी फुंटी लगा के इसको उटर कॉलम में लेके जाना है और 21 को एज इडिस आउटर कॉलम में ले जाना है गेट के ओपर चेकिंग हो रही है चलो भाई दरा उंदरा उंदरा उंदरो चलो तुम भी स्टुडेन अंदर उंदर उंदरो साइड पर उज़ा चलो जी टीचर अच्छा आप गुदर जाएं यार आपका टेंपरिशर नहीं चाहे करना हमने आप पहले तो आप गुदर जाएं आप परिचानना हो आप बारो बारी गुदर जाएं तो 21 को बारो बारी रखना है 21 को फेस पे आपने डाल देना है इस तरीके से पीछे के रह गया 173 आप हज़रात देख लें कि ये तीन फिगस फेस पे कहा जानी है 4,2,5,0, 173 और 21 और देखते रहे ये तीन फिगस पेस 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 अब क्योंकि इन दोनों पे सतरना लगाओ है तो इस पे से उस तरना लगाने रहेंगे इस पे सतरना लगाना होते है जी बोलें के पादा 7 7 अच्छा तो भाई अवाज आनी बंद होगी थी सेल इंटू 17% 723 ये एक्चल वाला इंपुट है और ये मशीन वाला है इन दोनों पे सतरना लगा होते है सेल पे सतरना लगाना पड़ता है अच्छा मेरा आपसे अगला ये सवाल है आप हजरात तश्रीफ अगर लेई आएं तो मिज़े बता दें कि ये कौन सा महीना है नुमेरिकल का जन्वरी ये कुन सा महीना है क्या आपको पता है के पिछले महीन नेक 90% की डिस्ट्रिक्शन वाली कैलकूलेशन परफॉर्म हुई होगी चले मैं आपको फिर रिवाइस करवा देता हूँ रिवाइस हुई तो होगी हुई होगी पिछले महीने लेकिन हमें सवाल में दिया नहीं हो ना सलमे कि क्या हुआ है लेकिन उसका समरी दीवेब मैं बताता हूँ पहले ऐसा करें पेज 465 वाला दरा रूल रिवाइस करें पेज 465 पे जो आपको पढ़ाया था वो रिवाइस करें यह शायद आपको याद आ रहा हूँ हमारा जो एक्च्वल इंपुट था वो था 460 टू याद आ रहे एक्च्वल इंपुट कितना था 462 लेकिन हमने इसे रिस्टिक्ट किया था 90% आउट पुट था एक्च्वल कितना था 462 मैनस करने को कितना दिल जा रहा था 462 मैनस कितना करने दिया गया था अब कितना हम मैनस नहीं कर सके थे ये फिर कभी माइनस करने की अजाज़त है बिलकुल है इसे क्या करते हैं केरी फॉवर्ड अगर आप आज के सवाल के अंदर सारे हदरात तश्रीफ ले आएं तो 0.5 लेखा हुआ है सेल्स टेक्स क्रेडिट मुश्किल लफस है सेल्स टेक्स क्रेडिट मुश्किल लफस है असान लफस लिखको लिखलो अभी किताब लिखलो इननपुंट लगने आ था इनपौड ब्राइट फॉरवड फॉरवड फॉरॉम दिसंबर 2010, अमाउंटेट टू 700, यह पिछले महीने का जैन्वन इंपुट है, जो पिछले महीने कैरी फॉरवड होने के वज़े से इस महीने ब्राइट फॉरवड है, तो इसको आज देखें, इसको पार कहा कराने हैं, इसको आज देखें कहां पार करा ने प्लस ब्रॉब जहां इसमें इने का अपना जन्वरी का अपना जन्वरी का अपना जन्वर्ण और यह हो गया दिसंबर का अपना ब्रॉट फॉवर्ड तो यह आपको ब्रॉट फॉवर्ड यहां पर शो करने की जाज़त है अब आप बता दें एक्च्वल कितना है 870 अब यह तोटल एक्च्वल है तोटल एक्च्वल यानि इसमें हमारे महीने वाला भी पढ़ाव है और दिसंबर वाला भी पढ़ाव है नाइंटी परसेंट आफ आउट पुट से 651 कितना माइनस करने को दिल जाह रहा था एक्च्वल लेकिन कितना लोग तोर आया मजबूरन कितना माइनस कर सकेंगे फैंटी फुटी लगा के बाइर ले रहा है इसको अब आप अच्छा आप बता दें कितना माइनस नहीं कर सकेंगे कैरी फॉरवड कैरी फॉरवड कर ले एट से 73 माइनस करने को दिल चाह रहा था जो कि हमारा जैन्वन था लॉमेकर ने काओ कि खा के 651 माइनस कर लो फिलहाल तो बाकी फिर कभी 222 यह 222 है ना यह फरवरी के निमेरिकल में यहाँ आ जाएगा अब आपको अपको अमिद बोट फावर की समझागी होगी यह जो 222 है यह फरवरी के निमेरिकल में यहाँ आता schle प्वरे लास्ट क्लास में हमने ब्रॉट फॉवर्ड एड नी किया था क्यों कोई था ही नहीं इस क्लास में एड किये यह सब टोटल साथ साथ करवाने हैं सब टोटल भी करवाने हैं मैं लेड़ाइए कि 70 51 सम्टिंग लाफ बुरे लोगों को चीज़ें बेची है इन पर कितना लगाना था इन पर कितना लगाना था 17 तो लग चुका इन पे उपर 4-5-0 में शामिल होके 17 तो लग चुका इन पे कितना फुर्दर लगाएं 3% add 3% further tax on sale to unbegistered 3% off तो 200 तेरी गाड़ी लेट हो गई हम तो पहुंच चुके tax payable to government if क्थًड़ब具G क्थदी क्थद़ प्री अच्छे जी रिवाइस करवाएं मेरे कल का फेस इस पर जी रिवाइस लगना है इग्नोर कर दें इस पर टेक्स लगना ही नहीं इग्नोर कर दें इनको डेट कर दें यह कुमा से वापस मांग लें यह तीन फिगर्स फेस पर ले जाओ तो आउटपुट कर दें नहीं निकालना है फोर टू इसमें से माइननस करने की अजाज़त होगी इंपॉर्ट अधर वाला और इंपॉर्ट मेशीन वाला ओके अधर वाला एक्शल बता दें 173 मशीन वाला 21 अच्छा यह कर लेने के बाद ना अब आपने यहां नहीं देखना अब सिर्क लेटर की गेम है कि अब वहां देखना ही नहीं आपने छोड़े पर आपके लेटर की के एंप कर लेटर पकड़ें अब सब कर लेटर पर होना है बस इंटो सवाल पर जाना पड़ेगा मजबूरन प्लस ब्लाट फॉर्ट इस एट सेवंटी थी त्री इस एट सेवंटी थी निट कहीं नहीं देखना इदर ही सब कुछ अगयले बला है कहीं नहीं देखना इन में दोनों में से दोनों में से थी जुछ से उसके से एट इस एक और दोन बेट सब कर दोनों में दोनों कि अधर आजो क्या आप संग करेंगे चेप्टर नाइंटीन चेप्टर पच्चेश चेप्टर पच्चेश में आजए क्रिस्ट फोर पांसो तेरह पेज पांसो तेरह पेज अधर आज अधर शार सब्सक्राइब नंबर है यह जाज़ इस रिजिस्टर पसन एंगेज इन अमनीफेक्ट्रिंग उप्समिबल गर्स यह आप इग्नोर कर दीजेगा इसकी वज़ा कल बता दूँगा इसको इग्नोर करके सवाल कर दीजेगा सवाल आपका सवाल हो जाएगा इसको सी यू टी कर दें कट कर दें इसको इग्नोर करके आपका सवाल हो जाएगा अच्छा बज़ा कल बता दूँगा सेल कौन कौन सी शेदा टेक्सेबल चार हजार इदर आएं वरकिंग थ्री के जरुवत नहीं पड़ेगी शेदा इदर डालिएगा चार हजार इदर डालिएगा जीरो रेट नहीं है कोई परचेज कौन कौन सी रा मेटीरियल की और मशीनरी की रा मेटीरी परचेज पर सतरा लगाके इदर लिखिएगा और मशीन वाली पर इदर लिखिएगा उसके बाद सवाल खत्म उसका रिकारमिन आजएगी हो जाएगा या डिसकेशन अपलोड होगी इसकी हो जाएगा दोगी या ठीक है जाएँ साथ आले को लेगा झाले को जाएगा या